तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं बहुत ही तीन सिंपल फेमस साउथ इंडियन डिशिस नीडोसा, रवा उत्पम और रवा डोसा और इसका बैटर हम बनाएंगे सूजी से तो एक ही बैटर से हम यह तीनों रैसिपी बनाएंगे यह रैसिपी बहुत टेस्टी बनेंग तो यहां पर मैं ले रही हूं सबसे पहले एक कप रवा बारिक यह मूटा आपको इससा भी ले सकते हैं मैंने यह बारिक रवा लिया है और अब हम इसका एक फाइन पाउडर बना लेंगे यह देखिए इस तरीके सब्सका पाउडर बना लेंगे और इसमें हम एड़ करेंगे अब दही फोड़ा सा नमक और पानी एड़ करते वे इसका हमें एक पेस्ट बना लेंगे तो दीज़ दीरे पानी एड़ करते वे बिलकुल लंब फ्री इसका हमें एक पेस्ट बनाना है तो यह देखे इस तरीके से हम इसका एक पेस्ट बनाएंगे और इसे ढखका रख देंगे 15 मिनिट के लिए साइड में तो पंदा मिनिट बात रवा थोड़ा सा पानी से फूलता है तो हम वापिस पानी एड़ करेंगे कंसिस्टेंसी तीनों रेसिपीस की अलग-अलग होती है उसी अकॉर्डिंग यहां पे मैंने रेसिपीस बनाना स्टार्ट करा है तो सबसे पहले हम रवा उत्पम बनाएंगे तो उसकी कंसिस्टेंसी हमें यह वाली रखनी है तो आइए बनाते हैं रवा उत्पम- तो यहां पे मैंने इक नॉनस्टिक पेन लिया है और उस पे मैं यह हमारा जो बैटर है उसे स्प्रैड करूँगी तो यहां पे मैं मिनी उत्पम बना रही हूं इस तरीके से हम फैला देंगे और अब हम इस पैट करेंगे फाइनली चॉप अनियन टमीटो और ग्रीन चिली जस्ट बैटर डालते हैं हमें ये तीनों माटर प्याज और हरी मिर्च को डाल देना है उसके उपपर स्प्रेट कर देए थोड़ी से लाल मिर्च थोड़ा सा भुनावा जीरा पाउडर और नमक यह जब एक तरफ से शेख जाए तो इसे पलेट के हम दूसरी तरफ से भी इसे पका लेके इंस्टेंट रवा उत्पम बनके रैडी है आई अब हम इसे सर्फ कर लेते हैं गाइस बैटर इंस्टेंट बनाया है लेकिन रैसिपी के टीस्ट में कोई कमी नहीं है रैसिपी बिल्कुल हमें वैसे लगता जिसे हम घंटो भीगो के तो इसे फर्मिंट करक इसे थोड़ी से पतली चाहिए तो थोड़ा पानी और एड़ कर देंगे और अब हम नॉन स्टिक पैन पे डूसी की तरह इसे हम फैला देंगे नीर डोसा में हमें फ्लेम को लोग ही रखना है और एक तरफ से हलका अचा से शिकने के बाद हम इसे दूसी तरफ पलेट देंगे बहुत जादा नहीं इसको हमें सेखना है ज़र दोनों तरफ से थोड़ा थोड़ा बिल्कुल लो फ्लेम पे हमें इसे पकाना होता है और यह नीर डोसा बनके रैडी है तो नीर डोसा को भी हम हमारे साउथ इंडियन प्लेट में रख लेते हैं रवा उत्पम के साथ में तो यह हमारे नीर डोसा भी बनके रैडी है और अब हम बनाते हैं रवा डोसा तो रवा डोसा के लिए कंसिस्टेंसी हमें सबसे पतली चाहिए होती है तो सबसे पहला हम एड़ करेंगे फाइंडी चॉप अनियन टमेटो ग्रीन चिली थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और पानी अड़ करके इसे हम और पतला कर लेंगे पेस्ट को तो पानी डाला है हमने इस में ठोड़ा और थोड़ा सा इसमें हम अब नमक भी आइड़ करेंगे इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद नॉनस्टिक पैन को तोड़ा सा इसमें तेज गरम रखना होता है, तो ये देखें नॉनस्टिक पैन अच्छे से तेज गरम है और इसको हमें फैलाते वे नहीं हमें इसे उपर से डालना है, ये अपने आप फैल जाता है क्योंकि इसकी कंसिस्टेंसी बहुत पतली है, आप छ तोड़ा से इसके पर घीर डाल देजिए जब ही अपना कलर चेंज करें अब हम इसे पलट देंगे और दूसी तरफ से भी पका लेंगे यह देखिए कितना परफेक्ट रवा डोसा हमारा बनके रैडी हुआ है खाने में बहुत टेस्टी लगता है और बनानी भी बहुत आसान है इतनी इंस्टेंट रेसिपी है आप सुबह बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हैं कभी जटफेट अगर आपको डोसा बनाना हूँ उत्पम बनाना हूँ तो यह बहुत इज़ी रेसिपी है तो मसाला और हम इसे फोल्ड कर देंगे और यहां पर हमारा रवा डोसा बनके रेडी है तो रवा डोसा को भी अब हम सर्फ कर लेंगे हमारे साउथ इंडियन प्लेटर में तो तीनों साउथ इंडियन डिशिस बनके रैडी है वो भी इंस्टेंट बैटर से और टेस्ट में बहुत टेस्टी है आई जे रेसिपी ज़रूर ट्राइ कीजे और मुझे बताए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी अगर वीडियो पसंद आया है तो हमें लाइक और सब्सक्राइब करना नहीं भूले